नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। एकादशी का व्रत करने से मानसिक शक्ति मिलती है और अगर आप Varuthini Ekadashi का व्रत करते हैं तो इससे आपके शरीर की सुरक्षा भी होती है। Varuthini Ekadashi के दिन आपको कुछ चीज़ें अवश्य करनी चाहिए ताकि आपके दुर्भाग्य दूर हो और साथ में आपकी किस्मत भी चमक जाए। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे Varuthini Ekadashi पर ये उपाय दूर करेंगे दुर्भाग्य, चमकेगी किस्मत। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। साथ में ज्वाइन बटन को क्लिक करके आप हमारी मेंबरशिप भी ले सकते हैं ताकि आपकी समस्याओं का समाधान हमारी टीम आप तक पहुंचा पाए। वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को Varuthini Ekadashi कहते हैं। इस दिन भगवान विष्णु के वराह रूप की पूजा की जाती है। धर्म ग्रंथों के अनुसार इस दिन व्रत करने एवं भगवान विष्णु की पूजा करने से सारे पापों का नाश हो जाता है और जीवन सुख सौभाग्य से भर जाता है। Varuthini Ekadashi के दिन यदि कुछ विशेष उपाय किए जाए तो किसी की भी किस्मत चमक सकती है। ये छोटे-छोटे उपाय है, मैं आपको वही उपाय बता रहा हूँ जो उपाय आप इस दिन कर सकते हैं, जो करने लायक हैं। सबसे पहली बात, Varuthini Ekadashi के दिन सफेद या पीले वस्त्र पहनकर भगवान विष्णु की पूजा करने से व्यक्ति का भाग्य तेज हो जाता है और सभी कामों में सफलता मिलती है। जो लोग अपना आय बढ़ाना चाहते हैं उन्हें इस व्रत में विष्णु जी को तुलसी के पत्ते अवश्य चढ़ाने चाहिए। ऐसे भी भगवान विष्णु के कोई भी रूप, कोई भी स्वरूप की पूजा हो, बिना तुलसी का पूजा संपन्न नहीं होता है, क्योंकि भगवान विष्णु को तुलसी बहुत ही अधिक प्रिय है। इसलिए सारे एकादशी, कोई भी एकादशी हो, उसमें आप तुलसी अवश्य ही अर्पित करें। तुलसी अर्पित करने से व्यक्ति की तरक्की होने लगती है। जिनका मन अशांत रहता है या किसी काम में मन नहीं लगता है, उन्हें Varuthini Ekadashi के दिन गले में तुलसी की माला पहननी चाहिए। इससे उनका मस्तिष्क शांत हो जाएगा। लेकिन अगर आप तुलसी की माला धारण करते हैं तो आपको मांस, मछली या नॉनवेज का सेवन नहीं करना चाहिए। अच्छा ये होगा कि आप सिर्फ Varuthini Ekadashi के दिन अपने गले में तुलसी की माला पहने, उसके बाद अगर आप मांस मछली खाना चाहते हैं तो उसको आप उतार दें, तभी उसका सेवन करें। ऐसे अगर आप तुलसी की माला हमेशा धारण करते हैं तो आपको मांस मछली या मदिरा का सेवन हम नहीं करना चाहिए। इन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। विष्णु जी को प्रसन्न करने और घर में सकारात्मकता लाने के लिए Varuthini Ekadashi को पीपल के पेड़ पर जल अवश्य ही चढ़ाएं, चूंकि भगवान विष्णु का वास पीपल के पेड़ में माना जाता है। भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं कि वृक्ष में मैं पीपल हूँ, इसलिए आप पीपल की पूजा सुबह के समय में आपको अवश्य करना चाहिए एकादशी के दिन।
सौभाग्य की प्राप्ति के लिए विष्णु जी को दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर आप उनका अभिषेक करें, इससे आपके घर में खुशहाली निश्चित रूप से आती है। Varuthini Ekadashi के दिन पीले रंग के अन्न का दान करना शुभ माना जाता है। इससे व्यक्ति को कभी भी खाने के लिए मोहताज नहीं होना पड़ता है। इसलिए आप अगर दान कर सकते हैं तो निश्चित रूप से किसी पीली वस्तु का दान आप इस दिन अवश्य करें। इस दिन विष्णु जी को मुनक्के और चने की भींगी हुई दाल चढ़ानी चाहिए। ऐसा करने से भगवान विष्णु की कृपा आप पर सदैव बने रहते हैं और आपके सारे काम बनने लगते हैं। जो भी काम रुक जाते हैं आपके जीवन में, कभी-कभी ऐसा होता है, आपने भी महसूस किया होगा, कुछ काम आप करते हैं और काम में रुकावट आ जाती है। अगर ऐसी चीज़ें कुछ होती है आपके साथ तो आप निश्चित रूप से इस दिन भगवान विष्णु को मुनक्के और चने की भीगी हुई दाल चढ़ाइए, आपके सारे काम बनने लगेंगे। Varuthini Ekadashi के दिन किसी बुजुर्ग या ब्राह्मण को भोजन कराने से पुण्य की प्राप्ति होती है। इससे व्यक्ति पर आने वाली सभी मुसीबतें टल जाती है, सारी मुसीबत खत्म हो जाती है। तो निश्चित रूप से आप किसी बुजुर्ग या ब्राह्मण को इस दिन आप भोजन अवश्य कराएं। जिन लोगों के घर में बरकत नहीं होती है, लाख कमाते हैं फिर भी पैसा नहीं बचता, यानी बरकत नहीं होती है, उन्हें Varuthini Ekadashi के दिन घर के कोने में, जो आपके कोने होते हैं घर के, उसमें पीली सरसों के दाने रखने चाहिए, जिससे आप अगले दिन जला दें। ऐसा करने से नज़र दोष भी खत्म हो जाते हैं और आपकी घर की बरकत भी होने लगती है। जिन लोगों की शादी में अड़चने आ रही है, उन्हें इस दिन फलाहारी व्रत रखना चाहिए, साथ ही पीला भोजन करना चाहिए और कथा भी पढ़नी चाहिए। वरूथिनी कथा कथा पढ़ने से भी आपकी सारे मुश्किलें दूर हो सकती है। ऐसा करने से भगवान विष्णु अति प्रसन्न हो जाते हैं। इसके साथ साथ भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए Varuthini Ekadashi के दिन आपको ये चीज़ भी करनी चाहिए। पहली चीज़, Varuthini Ekadashi की शाम तुलसी के पौधे के सामने गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाएं और तुलसी को प्रणाम करें। इससे भगवान विष्णु अति प्रसन्न होते हैं। पीपल में भगवान विष्णु का वास होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है। इसलिए Varuthini Ekadashi पर पीपल के पेड़ में जल आप अवश्य डालें। भगवान विष्णु को पीताम्बरी कहते हैं, इसलिए Varuthini Ekadashi पर उन्हें पीले वस्त्र अवश्य ही अर्पित करने चाहिए, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है। Varuthini Ekadashi के दिन भगवान विष्णु को कमल का फूल या कोई अन्य पीले रंग का फूल अवश्य ही चढ़ाएं। इससे भगवान अति प्रसन्न होते हैं और मां लक्ष्मी भी आपके ऊपर प्रसन्न हो जाते हैं। Varuthini Ekadashi पर भगवान विष्णु को हर श्रृंगार का इत्र अगर आपको मिल जाए तो इसे आप इस अवश्य ही अर्पित करें। इससे भी आपकी हर कामना पूरी हो सकती है। इसलिए Varuthini Ekadashi के दिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी की सारी दुर्भाग्य खत्म हो जाए और आपके जीवन में सौभाग्य की प्राप्ति हो, तो जो उपाय मैंने आपको बताए हैं ये उपाय आप अवश्य कीजिए। बहुत आसान उपाय है, आप इसे आसानी से कर सकते हैं। अगर आप इसको कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपकी किस्मत चमक उठेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन चीज़ों को करके अपने ज़िंदगी के दुर्भाग्य को दूर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।